क्वेश्चन दिया है, एक बस किसी यात्रा को 12 घंटे में पूरा कर सकती है। आरंभ की आधी यात्रा 22 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जाती है और बाद की आधी यात्रा 26 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जाती है। दूरी ज्ञात कीजिए। मान लेंगे दूरी x है, इसकी आधी दूरी 22 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जा रही है। टी वन निकाल लेंगे, आधी दूरी 22 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जा रही है बटे बाईस, तो टी वन इक्वल हो जाएगा एक्स अपॉन फोर्टी फोर। दूसरा समय निकालेंगे, टी टू इक्वल हो जाएगा और आधी दूरी 26 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जा रही है x upon two upon twenty six, तो दूसरा समय आ जाएगा एक्स अपॉन फिफ्टी टू। कुल दूरी 12 घंटे में पूरी की जा रही है तो टी इक्वल हो जाएगा T one plus T two. कुल दूरी 12 घंटे में पूरी की जा रही है, टी वन है x upon forty four plus T two है x upon fifty two. LCM इसका आ जाएगा फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू, ये हो जाएगा thirteen x plus fifty two से डिवाइड कर देंगे इसको तो ये आ जाएगा इलेवन एक्स और ये ट्वेल्व आवर के इक्वल है। ट्वेंटी फोर एक्स इक्वल हो जाएगा five seventy two multiply twelve, twelve से डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी फोर को, ये हो जाएगा टू, डिवाइड कर देंगे फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू को तो ये आ जाएगा टू हंड्रेड एट्टी सिक्स। तो एक्स इक्वल हो जाएगा टू हंड्रेड एट्टी सिक्स किलोमीटर, तो दूरी आ जाएगी दो सौ छियासी किलोमीटर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।